दोस्तों, अभी हाल में ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको आपातकाल की एक खौफनाक कहानी सुनाई थी। ये कहानी एक एक्ट्रेस की थी जिसकी हंसती खेलती जिंदगी को आपातकाल ने नर्क से भी बदतर बना दिया था। उसका दोष कुछ नहीं था, उसका अपराध कुछ नहीं था, लेकिन आपातकाल की प्रशासनिक क्रूरताओं ने उसकी जिंदगी को दर्द और दहशत के उस अंधेरे कुएं में ढकेल दिया जहां से उसका जीवन कभी लौट ही ना सका। उस एक्ट्रेस का असामयिक निधन हो चुका था। आप कल्पना कर सकते हैं आपातकाल किसी भी व्यक्ति के आम जीवन को कितना प्रभावित कर सकता है। ऐसे में उस कहानी को सुनने के बाद कमेंट सेक्शन में हमारे कई चाहने वालों ने हमसे सवाल किया कि आखिर आपातकाल होता क्या है और संविधान में ऐसे आपातकाल को लगाने का प्राविधान किया ही क्यों गया है जिस आपातकाल में इतने सारे लोगों को इतनी सारी दुश्वारियां झेलनी पड़ी, और Indira Gandhi ने किन परिस्थितियों में आपातकाल लगाया था। ऐसे में मुझे लगा कि आप सबके दिमाग में आपातकाल से जुड़े हुए प्रश्नों का जवाब देने के लिए एक खास वीडियो बनाना चाहिए। तो इस वीडियो में हम आपके दिमाग में चल रहे आपातकाल से जुड़े हुए सभी प्रश्नों का उत्तर देने आए हैं। ये प्रश्न होंगे, सबसे पहला, आपातकाल होता क्या है? क्या होती है इमरजेंसी जिसे Indira Gandhi ने लगाया था 25 जून 1975 को? सवाल नंबर 2, आखिर आपातकाल का प्राविधान संविधान में किया ही क्यों गया है और आपातकाल किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है? सवाल नंबर 3, आखिर इस देश में कितनी दफा आपातकाल लग चुका है? आपकी जानकारी के लिए बता दूं, केवल एक ही दफा आपातकाल नहीं लगा है, आपातकाल कई दफा लग चुका है। कितनी दफा लगा है वीडियो में आपको आगे पता चलेगा। सवाल नंबर 4, Indira Gandhi ने किन परिस्थितियों में देश में आपातकाल लगाया था? यह बड़ा सवाल है। इस सवाल को समझने के लिए अच्छे से तैयार रहिएगा, क्योंकि इस सवाल के पीछे काफी लंबा चौड़ा घटनाक्रम छुपा रहता है जिसे समझना जरूरी होगा। सवाल नंबर 5, ये जरा अलग सवाल है लेकिन हमारे और आपके सभी के दिमाग में चलता जरूर रहता है। सवाल कि क्या निकट भविष्य में Indira Gandhi सरीखा कोई नेता इस देश में दोबारा आपातकाल लगा सकता है? क्या Indira Gandhi जैसा कोई नेता इस देश को दोबारा आपातकाल की जंजीरों में जकड़ सकता है? हाँ या नहीं? हाँ तो कैसे और नहीं तो कैसे? ऐसे सभी सवालों का जवाब पाने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है, एंड तक देखेंगे तभी सारी बातें आसानी से समझ सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सवाल नंबर 1, आपातकाल होता क्या है?
देखिए, शब्द पकड़िए, आपातकाल माने इमरजेंसी सिचुएशन, इमीडिएट एक्शन, यानी आपातकाल एक ऐसा समय काल होता है जिस समय में केंद्र सरकार को विशिष्ट अधिकार संविधान के जरिए प्रदान किए जाते हैं। ये विशेष अधिकार मानव अधिकारों से भी बड़े हो जाते हैं। माने ये इतने बड़े अधिकार होते हैं कि किसी भी राष्ट्र में रहने वाले सभी लोगों के जो मानव अधिकारों की सूची है, यानी मूल अधिकारों की सूची है, उन्हें भी निलंबित किया जा सकता है, उनसे भी ऊपर हो जाते हैं। तो केंद्र सरकारों को मिलने वाले विशेष अधिकारों का काल होता है आपातकाल, यानी एक ऐसा समय जब इस देश की केंद्र सरकार के पास असीमित अधिकार हो जाते हैं। सवाल नंबर 2, कब कब लगाई जा सकती है इमरजेंसी? इमरजेंसी किन किन परिस्थितियों में लगाई जा सकती है? संविधान में इसका प्रावधान किया गया था तो इसकी पूरी व्यापक व्यवस्था भी की गई थी। संविधान में आपातकाल का प्रावधान 1935 के भारत अधिनियम के तहत लिया गया था। इस देश में 3 तरह के आपातकाल लगाए जा सकते हैं। जी हाँ, 3 तरह के, केवल एक ही आपातकाल नहीं है। सबसे पहला आपातकाल होता है राष्ट्रीय आपातकाल, यानी नेशनल इमरजेंसी। नेशनल इमरजेंसी यानी जब देश की संप्रभुता, एकता, अखंडता और सुरक्षा पर खतरा हो। देश की एकता और अखंडता पर कब खतरा हो सकता है? मात्र दो परिस्थितियों में, या तो देश पर कोई बाहरी आक्रमण हो, यानी कोई दूसरा देश हम पर हमला किया हो, और परिस्थिति नंबर 2, जब देश के भीतरी हालात बिल्कुल असामान्य हो, देश में गृह युद्ध सरीखे हालात हों, ऐसी परिस्थिति में देश को अखंडित बनाए रखने के लिए केंद्र सरकार विशिष्ट अधिकारों का प्रयोग कर सकती है देश में आपातकाल लगा के। आपातकाल नंबर 2, राष्ट्रपति शासन। इसे सामान्य भाषा में राष्ट्रपति शासन कहा जाता है या राज्य आपातकाल के नाम से भी आप समझ सकते हैं। ये रोजमर्रा हम लोग राजनीति में सुनते रहते हैं। इस देश में कोई ऐसा सूबा नहीं है जहां राज्य आपातकाल नहीं लग सकता है। संविधान प्रदत्त नियमों के अनुसार जब किसी राज्य की चुनी हुई सरकार संविधान प्रदत्त कार्यभार को निभाने में अक्षम हो जाती है, यानी वो सरकार उस प्रदेश का कार्यभार नहीं संभाल सकती है, तब राष्ट्रपति की अनुशंसा से उस राज्य का राज्यपाल राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा देता है और उस राज्य का शासन राज्यपाल अपने तरीके से चलाता है। या इसकी एक दूसरी सूरत हो सकती है जब उस राज्य में किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत ना प्राप्त हो, यानी उस राज्य में चुनाव हुए हों और चुनाव के परिणाम में किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत ना मिला हो, ऐसे में हंग असेंबली में कुछ समय तक राज्य का शासन राष्ट्रपति शासन के जरिए चलाया जा सकता है। इसकी समय सीमा 6 महीना, 3 महीना, 1 साल या मैक्सिमम 2 साल तक हो सकती है।
आपातकाल नंबर 3, ये आर्थिक आपातकाल है। आर्थिक आपातकाल यानी इकोनॉमिक इमरजेंसी, जब देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी हो, जब देश अर्थव्यवस्था के मोर्चे पे पूरी तरह से फेल हो, देश की साख पूरी दुनिया में दांव पे हो, सरकार दिवालिया हो चुकी हो, सरकार के पास देश चलाने के लिए पैसा ना हो, ऐसी परिस्थिति में देश में आर्थिक आपातकाल लगाया जा सकता है। देश को आर्थिक संकट से उबारने के लिए सरकार आपातकाल की घोषणा करती है और घोषणा होने के साथ ही इस देश के सभी व्यक्तियों की निजी संपत्तियों पे सरकार का अधिकार हो जाता है। यानी इस देश में चाहे व्यापारी वर्ग हो, चाहे किसान हो, चाहे कर्मचारी हो, सभी की निजी संपत्तियां सरकारी संपत्तियां हो जाती हैं। ऐसा देश को आर्थिक घाटे से उबारने के लिए किया जाता है। तो ये तो हो गई बात तीन तरह की इमरजेंसी पे। अब आपको मोटा माटी समझ में आ चुका है कि पूरे देश में आपातकाल किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है। तीन ही परिस्थितियां हैं। एक, जब देश पर कोई बाहरी हमला हुआ हो। दूसरी, जब देश के भीतर हालात असामान्य हो, गृह युद्ध सरीखे हालात हो। और तीसरी, जब देश भयंकर आर्थिक संकट से जूझ रहा हो। तो आपको अब समझ में आ गया आपातकाल क्या है और आपातकाल किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है, आपातकाल कितने प्रकार का होता है। अब सवाल आता है कि Indira Gandhi ने आपातकाल किन परिस्थितियों में लगाया था। यह बड़ा सवाल है। Indira Gandhi ने आपातकाल किन परिस्थितियों में लगाया है, इसे समझने के लिए आपको देश के तत्कालीन घटनाक्रमों को समझना पड़ेगा, तभी आप उस माहौल को समझ पाएंगे जिस माहौल में Indira Gandhi मजबूर हो गई थी आपातकाल लगाने के लिए। दरअसल हुआ क्या, 1971 के चुनाव में गरीबी हटाओ के नारे के साथ Indira Gandhi प्रचंड बहुमत के साथ दिल्ली में सत्ता पे काबिज थी। लेकिन 1972-73 आते आते देश के कई सूबों में कांग्रेस विरोध की हवा चलने लगी थी और इस हवा को सबसे पहले चिंगारी दी गुजरात के छात्र आंदोलन ने। गुजरात के छात्र आंदोलन एक विश्वविद्यालय से शुरू हुए आंदोलन के तौर पे शुरू हुआ था, लेकिन धीरे धीरे यह आंदोलन जन आंदोलन में तब्दील हो गया। शुरू हुआ था जब यह आंदोलन, तो इस आंदोलन की मुख्य मांग थी फीस वृद्धि पे रोक, छात्रों के लिए पढ़ाई की समुचित व्यवस्था, ऐसे छात्रों से जुड़ी हुई मांगें थी। लेकिन धीरे धीरे छात्रों के इस आंदोलन में महंगाई, परिवहन का किराया, भ्रष्टाचार जैसे जन आंदोलन से जुड़े हुए मुद्दे भी जुड़ते चले गए, जिससे यह आंदोलन जन आंदोलन में तब्दील होता चला गया। अब जब आंदोलन इतना बड़ा हो गया कि इसमें पूरी जनता शामिल होने लगी, तब इस आंदोलन को चलाने के लिए गुजरात के छात्रों को जरूरत थी एक ऐसे चेहरे की जिस पे जनता आंख मूंद के भरोसा करे, क्योंकि किसी भी आंदोलन को चलाने के लिए चेहरे की आवश्यकता होती है। और छात्रों ने जिस चेहरे पे भरोसा किया था उस चेहरे का नाम था जयप्रकाश नारायण।
यानी जेपी। जयप्रकाश नारायण को शायद आप बहुत भली भांति ना जानते हो, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 1947 से पहले कांग्रेस में पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद दूसरे नंबर पर संगठन के भीतर और संगठन के बाहर लोकप्रियता हासिल करने वाले चेहरे का नाम था जयप्रकाश नारायण। फर्क सिर्फ इतना था कि जब 1947 के बाद सत्ता की मलाई चाटने के लिए कांग्रेस के नेता सरकार में पदों की आकांक्षा पाले हुए थे, तब जयप्रकाश नारायण ने महात्मा गांधी के आदर्शों पर चलते हुए सरकारी पदों, सरकारी सुखों, सरकारी लाभों को लात मारते हुए विनोबा भावे के भूदान आंदोलन जैसे आंदोलनों की राह पकड़ी थी। जेपी को लोग आदर्श की नजरों से देखते थे। जेपी एक व्यक्तित्व था। जेपी की लोकप्रियता को समझाने के लिए आपको दो उदाहरण देना चाहूंगा जो आपको समझाएंगे जेपी की लोकप्रियता। इस देश के पूर्वोत्तर में एक राज्य है नागालैंड। आप और हम में से कितने लोग नागालैंड गए हैं? नागालैंड का नाम लेने से ही बहुत सुदूर का फील नहीं आता है। नागालैंड की जनसंख्या 99.99% आदिवासी है। नागालैंड में जिले कितने हैं और उन जिलों में कैसी सुविधाएं हैं ये सभी जानते हैं। हिंदी कोई जानता नहीं है, अंग्रेजी कोई जानता नहीं है। ऐसे में हिंदी पट्टी छोड़ दीजिए, पूरे हिंदुस्तान में पॉपुलर कोई एक चेहरा ऐसा नहीं है जिसे लोग नागालैंड में जानते हों। पूरे नागालैंड में सिर्फ दो चेहरे हैं हिंदुस्तान के जो पॉपुलैरिटी के साथ लोगों के मानस में विराजते हैं, और इन दो चेहरों का नाम है महात्मा गांधी और जयप्रकाश नारायण। जेपी जो नागालैंड में पॉपुलैरिटी के इस स्तर पे थे कि लोग गली चौराहों के नाम उनके नाम पे रखा करते थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि 1960 के दशक में नागालैंड में एक बहुत बड़ा आंदोलन जेपी के नेतृत्व में चला था, तो जेपी आंदोलन चलाने में माहिर थे। और दूसरा उदाहरण, देश के राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर ने किसी एक जीवित व्यक्ति के लिए खुले मंच से अगर कविता पाठ किया है तो उस व्यक्ति का नाम है जयप्रकाश नारायण। दिनकर ने खुले मंच से जेपी के लिए कविता पढ़ी है, जयप्रकाश वह जो कि पंगु का चरण मूक की भाषा है, है जयप्रकाश वह टिकी हुई जिस पर स्वदेश की आशा है। हाँ जयप्रकाश है नाम समय की करवट का, अंगड़ाई का, तूफान बवंडर के ख्वाबों से सजी हुई तरुणाई का। हाँ जयप्रकाश है नाम जिसे इतिहास समादर देता है, बढ़कर जिसके पदचिन्हों को उर पर अंकित कर लेता है। देश का राष्ट्र कवि जिस जेपी के लिए ऐसी पंक्तियां पढ़ रहा था, जब उस जेपी ने गुजरात के छात्र आंदोलन के मंचों पर चढ़ के माइक संभाला तो यह आंदोलन जन आंदोलन में तब्दील होकर गुजरात की सड़कों पर दावानल की तरह कांग्रेस के सिंहासन को जला देने के लिए बेताब हो उठा। देखते ही देखते गुजरात कांग्रेस के मुख्यमंत्री चिमन भाई पटेल का इस्तीफा हो गया। इस्तीफा होते ही पहली दफा इंदिरा की नींद टूटी थी। पहली दफा इंदिरा को आभास हुआ था कि उनके जैसा मास अपील वाला कोई चेहरा अब जनता के पास आ चुका है और जेपी के आंदोलनों में जुटने वाली भीड़ इंदिरा को डराने लगी थी। ऐसा नहीं था कि जेपी को इंदिरा पहले नहीं जानते थे, इंदिरा भी जेपी को जानती थी और जेपी भी इंदिरा को जानते थे। दरअसल जेपी की पत्नी प्रभावती Indira Gandhi की मां कमला नेहरू की पक्की वाली सहेली थी, तो जेपी के तेवरों से इंदिरा भली भांति वाकिफ थी। जेपी डरने वाले नहीं थे, जेपी झुकने वाले नहीं थे। सत्ता के चाबुक के आगे झुकना जेपी ने कभी सीखा नहीं था। धीरे धीरे गुजरात से शुरू हुई छात्र आंदोलन की आग हिंदी पट्टी के सभी राज्यों को अपनी चपेट में लेते हुए Indira Gandhi के खिलाफ एक माहौल पैदा कर रही थी। छोटे छोटे कस्बों में होने वाली जेपी की सभाओं में लाखों की भीड़ आ रही थी और Indira Gandhi को आने वाले 1976 के चुनाव में अपनी पराजय साफ दिखने लगी थी। इंदिरा डरने लगी थी उस ख्याल से कि जिस प्रचंड बहुमत के साथ वो दिल्ली की सत्ता के सिंहासन पर बैठी हुई हैं, अगर वो बहुमत उनके हाथ से फिसल गया तो होगा क्या। और जेपी की सभाएं उन्हें इसी फिसलन का एहसास करा रही थी। लेकिन ऐसा नहीं था कि सिर्फ जेपी के आंदोलन से बचने के लिए ही Indira Gandhi ने देश में आपातकाल लगाया था। जेपी के आंदोलन ने इंदिरा को मजबूर जरूर किया था, लेकिन इतनी नहीं कि वो आपातकाल लगा दे। इंदिरा को आपातकाल लगाने के लिए मजबूर किया एक मुकदमे ने, मुकदमा जिसे राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश का मुकदमा कहा जाता है। आप सोच रहे होंगे मुकदमा, एक मुकदमा में ऐसा क्या था? इस मुकदमे में ऐसा खास था कि इसने पहली दफा इस देश के प्रधानमंत्री को न्यायालय में घसीट दिया था। दरअसल राजनारायण धुर समाजवादी नेता थे और 1971 के लोकसभा चुनाव में रायबरेली सीट से Indira Gandhi के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। Indira Gandhi की भयंकर सरकारी मशीनरी के बावजूद राजनारायण ने पूरी प्रतिद्वंद्विता के साथ चुनाव लड़ा, हार गए। 1 लाख से ज्यादा वोटों से इंदिरा जीती, लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद राजनारायण ने कोर्ट की शरण ली। क्यों ली? राजनारायण के आरोप थे कि इंदिरा ने सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया है। इंदिरा ने सरकारी कर्मचारियों को अपने निजी प्रचार करने के लिए उपयोग में लाया है। इंदिरा ने सरकारी कर्मचारियों, सरकारी पैसे, सरकारी मशीनरी का उपयोग अपने निजी चुनाव प्रचार के लिए किया है। यह आरोप काफी था इंदिरा की सांसदी रद्द करने के लिए। हाँ, मुकदमे में वक्त जरूर लगा, लेकिन धीरे धीरे 12 जून 1975 की वो ऐतिहासिक तारीख आ गई जब इस देश का प्रधानमंत्री उच्च न्यायालय के भीतर अपने खिलाफ फैसला सुनने के लिए खड़ा हुआ था। Indira Gandhi के सामने जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा ने फैसला पढ़ा। पहली पंक्ति ही वज्रपात की तरह गिरी इंदिरा पे। पहली पंक्ति में कहा गया, Indira Gandhi का 1971 से 1976 का रायबरेली लोकसभा चुनाव अवैध करार दिया जाता है, यानी इंदिरा अब सांसद नहीं है। इंदिरा का 1971 की चुनाव में जीत अब अवैध करार दी जा चुकी थी, अब इंदिरा सांसद नहीं थी। लेकिन इंदिरा ने दिमाग लगाया, कोई बात नहीं, लोकसभा से हटी हूं ना, राज्यसभा के जरिए सदन में पहुंच जाऊंगी। लेकिन फैसले की दूसरी लाइन ने इंदिरा के लिए संभावनाओं के इस कपाट को भी बंद कर दिया। जस्टिस सिन्हा ने दूसरी पंक्ति में फैसला पढ़ा, मिसेस गांधी पर पेनल्टी के तहत 6 साल के लिए किसी भी चुनाव में प्रतिभाग लेने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, माफ कीजिएगा जाता है। यानी आने वाले 6 वर्षों तक Indira Gandhi किसी भी चुनाव में प्रतिभाग नहीं कर सकती हैं। इसके बाद Indira Gandhi के पास कोई विकल्प नहीं बचा था, क्योंकि 6 साल के लिए वो किसी चुनाव में चुनाव लड़ नहीं सकती थी और सांसदी उनकी अवैध हो चुकी थी, और प्रधानमंत्री बने रहने के लिए राज्यसभा या लोकसभा दो सदनों में से किसी एक सदन का सदस्य होना अनिवार्य होता है। ऐसे में Indira Gandhi अब प्रधानमंत्री पद पे नहीं बनी रह सकती थी। कांग्रेस कमेटी की बैठक में तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष डीके बरुआ ने एक प्रस्ताव रखा। डीके बरुआ आपके लिए बता दूं, बड़े खास नाम है इनके। बड़े खास नाम इसलिए हैं क्योंकि डीके बरुआ ही वो नेता थे जिन्होंने पहली दफा वो मशहूर नारा दिया था, India is Indira and Indira is India. तो डीके बरुआ महोदय ने Indira Gandhi के सामने प्रस्ताव रखा है कि ऐसा करते हैं, प्रधानमंत्री मैं बन जाता हूं, आप कांग्रेस अध्यक्ष बन जाइए, बात वही रहेगी, जो आप चाहेंगी होगा तो वही। Indira Gandhi को लगा बात तो सही है, लेकिन तभी कमरे में एंट्री होती है Indira Gandhi के छोटे बेटे माने संजय गांधी की। संजय गांधी इंदिरा से कहते हैं, मॉम, यानी साइड चलिए। इसके बाद Indira Gandhi के कान में कहते हैं, पिछले 8 साल से जितनी मशक्कत के बाद कांग्रेस ने अपनी सुप्रीमेसी कायम की है ना, सब एक झटके में हवा हो जाएगी अगर आपने बरुआ को पीएम बना दिया। तो ऐसा करिए, बरुआ को पीएम ना बनाइए, हाँ सुप्रीम कोर्ट की शरण ले सकते हैं हम, क्योंकि 15 दिन का समय हाई कोर्ट ने दिया था। इसके बाद इंदिरा ने सुप्रीम कोर्ट की राह पकड़ी और 12 जून को हाई कोर्ट का फैसला आया था, 11 दिन बाद 23 जून को सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को ही जारी रखा। हाँ, इंदिरा को राहत जरूर दी थी कि इंदिरा प्रधानमंत्री के पद पे बनी रह सकती हैं। ऐसा इसलिए किया जा रहा था ताकि देश किसी संवैधानिक खतरे में ना पड़े, यानी देश में अस्थिरता का माहौल ना आए। सीधी सी बात है, अगर प्रधानमंत्री पर इस तरीके के आरोप लगेंगे और प्रधानमंत्री इस तरीके से कुर्सी से अपदस्थ होगा तो एक राजनीतिक अस्थिरता का माहौल बन सकता था। उससे बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा फैसला किया था। लेकिन इंदिरा पर किसी सांसद होने के नाते वोट देने पर प्रतिबंध था, किसी भी बिल में चर्चा करने पर भाग लेने पर प्रतिबंध था और Indira Gandhi के वेतन भत्तों में भी कटौती की गई थी। तो Indira Gandhi के खिलाफ देश में परसेप्शन तैयार हो चुका था। Indira Gandhi को सुप्रीम कोर्ट से राहत जरूर मिली थी, लेकिन जनता समझ रही थी कि असल में इंदिरा जबरदस्ती पीएम की कुर्सी पे चिपकी हुई हैं, बल्कि उनका कोई नैतिक अधिकार नहीं है। लेकिन 23 जून को इस फैसले की राहत की सांस इंदिरा ने ली ही थी कि 25 जून को दिल्ली के रामलीला मैदान में वो घटना घटी जिसने इंदिरा के कान खड़े कर दिए। 25 जून 1975 दिल्ली का रामलीला मैदान, लाखों की तादाद में जनता शोर से पागल हुई जा रही थी जेपी की एक आवाज सुनने के लिए। इतनी भीड़ इस देश की राजनीति ने किसी एक रैली में ना कभी देखी थी और ना आगे कभी देखी। जेपी की रैली थी और जेपी ने मंच से हुंकार भरी, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। देखते ही देखते राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की ये पंक्तियां जनता का नारा बन गईं। उस रैली में जेपी ने भाषण दिया कि इंदिरा प्रधानमंत्री के पद पर बैठने का नैतिक अधिकार खो चुकी हैं, जो जनता को भी पता था और जनता भी समझ रही थी, जनता इस बात से सहमत थी। जेपी ने इसके बाद इंदिरा के लिए कड़वे शब्दों का अंबार लगा दिया, ऐसी कटु आलोचना की कि सामने पंक्ति में बैठा अंतिम व्यक्ति भी इंदिरा की सरकार गिराने के लिए आतुर हो उठा। इसके बाद जेपी ने मंच से पढ़ा कि पुलिस वाले और सेना वाले, यानी पुलिस बल और सेना के जवान इंदिरा के आदेशों पे ना चलें, अपनी अंतरात्मा की आवाज पे चलें, क्योंकि Indira Gandhi अब हिटलरगिरी पर उतारू हो चुकी हैं और ऐसे में सेना और पुलिस बल का दुरुपयोग किया जा सकता है। इसीलिए मेरी सेना और पुलिस बल से ये गुहार है कि वो इंदिरा के आदेशों पे ना चलें, अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुने। ये एक तरीके के गांधी के असहयोग की वापसी थी इस देश की राजनीति में, जिससे इंदिरा डर गई थी। ये जेपी के आंदोलन, जेपी की रैली का असर था कि शाम होते होते इंदिरा को अपनी सत्ता जाने का डर सताने लगा था। जेपी के इस आंदोलन से इतनी भीड़ रैली के बाद निकली थी कि दिल्ली के बस अड्डों और रेलवे स्टेशनों पर एक तिल रखने की भी जगह नहीं थी। इंदिरा को समझ में आ रहा था देश का परसेप्शन बदल चुका है और जेपी इंदिरा को सत्ता से हटाने के लिए किस तरह से आतुर हैं। जेपी की रैलियों में जो भीड़ आ रही है उसके बाद इंदिरा पूरी तरह से तैयार हो चुकी थी आपातकाल लगाने के लिए, क्योंकि यही एक रास्ता था प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बने रहने का। जेपी के आंदोलनों ने वो माहौल तैयार किया था और राजनारायण के उस मुकदमे ने Indira Gandhi के लिए संवैधानिक संकट पैदा कर दिया था। इन दो परिस्थितियों से इंदिरा सत्ता की कुर्सी पे बने रहने के लिए आपातकाल के सिवा किसी दूसरे विकल्प पे भरोसा कर ही नहीं सकती थी। और फिर रात के 11 बजे राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने इंदिरा के उस श्वेत पत्र पर हस्ताक्षर किए जिसमें आपातकाल लगाने की बात कही गई थी। फखरुद्दीन अली अहमद का उस प्रपत्र पर हस्ताक्षर करना कितना विवादास्पद था ये आप उस दौर की अखबारों, मैगजीन्स के कार्टूनों से समझ सकते हैं। एक कार्टून छपा था, बड़ा मशहूर हुआ कि फखरुद्दीन अली अहमद महोदय अपने बाथटब में नहा रहे थे और उनके पास प्रपत्र आया और उन्होंने सिग्नेचर कर दी। ये एक तरीके से लीनियसनेस को दिखाने वाला कार्टून था, यानी ये फखरुद्दीन अली अहमद की लापरवाही को प्रदर्शित करने वाला कार्टून था कि उन्हें इस बात से मतलब ही नहीं था कि देश में क्या आपातकाल लगाने जैसे हालात हैं भी या नहीं, लेकिन उन्होंने बस Indira Gandhi की बात मानते हुए हस्ताक्षर कर दिए और देश आपातकाल की जंजीरों में जकड़ गया। अब आप सोच रहे होंगे संविधान के प्राविधान के अनुसार तो जब कोई बाहरी हमला हो या जब गृहयुद्ध सरीखे हालात हों तभी लग सकती है इमरजेंसी, तो Indira Gandhi ने किस तरीके से इमरजेंसी लगाई? दरअसल संविधान के क्लॉज नंबर 356 में यह कहा गया है कि इंटरनल डिस्टरबेंस, यानी इंटरनल डिस्टरबेंस यानी जब देश में आंतरिक तौर से अस्थिरता का माहौल हो तब इमरजेंसी लगाई जा सकती है। मूल भावना इसके पीछे गृहयुद्ध की ही थी, लेकिन शब्द गृहयुद्ध नहीं यूज किया गया था और इसी इंटरनल डिस्टरबेंस का सहारा लेकर Indira Gandhi ने आपातकाल लगा दिया था। तो उम्मीद करता हूं अब आपको यह समझ में आ गया होगा कि इंदिरा ने आपातकाल क्यों लगाया। अब आते हैं अपने अगले सवाल पे, यानी इस देश में कितनी दफा आपातकाल लग चुका है। जी हाँ, हम और आप सभी पॉपुलर तौर से जानते हैं कि केवल एक ही दफा आपातकाल लगा है, लेकिन इस देश में तीन तीन बार आपातकाल लग चुका है। पहली बार आपातकाल लगा था अक्टूबर 1962 से मार्च 1968 तक। दूसरी बार आपातकाल लगा था 3 दिसंबर 1971 से 17 दिसंबर 1971 तक और तीसरी दफा आपातकाल लगा था 25 जून 1975 से मार्च 1977 तक। लेकिन पहले के दोनों आपातकालों में आपातकाल लगाने के लिए परिस्थितियां पूरी तरह से अनुकूल थीं, यानी ये वही परिस्थितियां थीं जिन परिस्थितियों में आपातकाल लगाया जाता है। पहली परिस्थिति में चीन का हमला था, पाकिस्तान का हमला था और दूसरी परिस्थिति में भी भारत और पाकिस्तान का युद्ध था। लेकिन तीसरी परिस्थिति में ऐसी कोई सिचुएशन नहीं थी जिस सिचुएशन को टैकल करने के लिए इंदिरा इमरजेंसी लगा दें। अब आते हैं अपने उस हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पे जो मुझे लगता है सबसे ज्यादा दिलचस्पी भरा है कि इस देश में क्या आगे कोई पीएम आपातकाल लगा सकता है? तो जवाब है, इंदिरा जैसी परिस्थितियों में तो नहीं लगा सकता है। क्यों नहीं लगा सकता है? क्योंकि जब 1977 के चुनाव में इंदिरा हारी और जनता पार्टी वापस सत्ता में आई तो जनता पार्टी का मेन एजेंडा था कि इस देश में आपातकाल जैसी परिस्थितियां दोबारा ना आने पाएं। इसके लिए संविधान में संशोधन किए गए। जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मूल भावना उस क्लॉज में गृह युद्ध सरीखी थी, लेकिन उसके लिए शब्द इस्तेमाल किया गया था इंटरनल डिस्टर्बेंस, और इसी शब्द का फायदा उठा के Indira Gandhi ने इमरजेंसी लगाई थी। तो अब उस इंटरनल डिस्टर्बेंस को हटा के आर्म्ड रिबेलियन शब्द रख दिया गया है। यानी अब जब तक देश के भीतर सशस्त्र विद्रोह यानी गृह युद्ध सरीखे हालात नहीं बनेंगे तब तक किसी भी कीमत पे देश में इमरजेंसी नहीं लग सकती है। तो इंदिरा सरीखी परिस्थितियों में तो बिल्कुल भी नहीं लग सकती है। हाँ, और भी कई संशोधन किए गए थे, जैसे Indira Gandhi ने अकेले ही सिर्फ प्रधानमंत्री के हस्ताक्षर के साथ ही वो प्रपत्र राष्ट्रपति को सौंप दिया था और राष्ट्रपति ने उस पर हस्ताक्षर कर दिए थे। लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता है। अब पूरे मंत्रिमंडल के हस्ताक्षर के साथ तैयार किया हुआ प्रपत्र ही राष्ट्रपति के पास पहुंचाया जाएगा।
तो ये आपातकाल को लेके सारी जानकारियां थी। उम्मीद करता हूँ आपकी सभी शंकाओं का शमन हुआ होगा, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे इंटरेस्टिंग पॉलिटिकल एनेक्डोट्स लगातार आप तक पहुंचते रहें।